अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजे नीचे बैल आइक अने उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालू उसका नोट्विकेशन सबसे पहले आपके पास आए आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ जितिया वरत के बारे में जी हाँ जितिया का नहा खाई कब है जितिया के नहा खाई में क्या क्या किया जाता है क्या खाया जाता है और क्या नहीं खाया जाता है और जितिया वरत को लेकर बहुत जगब बहुत सारी confusion है जी हाँ कु confusion क्यूं हुआ है वो भी मैं आप लोगों को clear करने वाली हूँ जी हां दो पंचांग होता है एक होता है बनारसी पंचांग और एक होता है जी हां मितला पंचांग जो कि बिहार में ये दोनों पंचांग को follow किया जाता है जो भोजपुर के हैं वो बनारसी केलेंडर को follow करते है जी हां और बनारसी पंचांग को follow करते हैं और मानते हैं और जो मितला से हैं वो मितला पंचांग को follow करते हैं तो मितला पंचांग में जो है आईए सबसे पहले आप लोगों को बताते हैं मितला पंचांग तो मितला पंचांग को जो follow करते हैं जो मानते हैं जी हां जो मितला तरीको नहाखाई करेंगे और कल और 17 तरीको फास्ट रखेंगे जी हां वो रखेंगे तीन साज का कल 24 गहंता और संडे को पूरे दिन रखेंगे साब में जाके वो पारण करेंगे वही अगर बात करूं बनारसी कलेंडर का जी हम बनारसी पंचांग खा तो ये लोग कल और 18 तारी को fast करेंगे तो यह जो doubt था वो I think अब लोगों का clear हो गया होगा चलिए अब बताते हैं बहुत लोगों का सवाल आया था कि जितिया में जो है वो मचली खाना चाहिए कि नहीं जी हां मचली और मरुवा की रोटी यह जो होता है बहुत ही नियम होता है नहाखाय में और नोनी का साग जी हां नोनी का साग भी बहुत ही महत होता है इसका तो नहाखाय में यह सब चीज बहुत जरूरी होता है और मेरे यह और अगर मैं अपने ससरार की बात करूँ तो मेरे ससरार में नोनी का साग जिगनी और अर्वी जो होता है उसका सबजी बनता है एक मैं म खिला कर बना देती हूं और सबसे पहले चील और सियार के लिए निकाल दिया जाता है और उसके बाद जब हम लोग नहाख है कर लेते हैं तो फिर ममी ओठगन बनाती हैं जी हां जितने आपके घर में जेंस हैं सारे के लिए बनाया जाता है मेरे यहां छे ओठगन बनता है और उसके बाद रात में जी यहां दर्वाजा के दोनों साइड में उडगन ममी रखती हैं फिर उठा के रख दिया जाता है पुजा जब कर लेती हैं ममी तो और उसके बाद वही घर के जितने जैंस हैं उनको खिलाया जाता है फिर नहाक है कि रोज जो सबजी बनाते हैं जी हां इसको जिगनी के पते पे सुबह में चछ पे दे दिया जाता है चिल और स्यार को खաने के लिए और उसकी बाद सरगी तीन या चार वज़े सुबह में सरगी हम लोग करते हैं जीalf झिसको आप लोग बोलते हैं उठान खाते हैं और उसके बाद पूरे दिन जीतिया अश्ट देते हैं और उसी पे जितिया रखा जाता है डाली पे जब जितिया का अरग हम लोग दे देते हैं उसके बाद कथा सुनते हैं जित्वान वाहराज का कथा सुनने के बाद जो जितिया होता है वो अपने सबसे पहले पुत्र को गले में पहनाया जाता है जी हैं अपने बेटे सीजनली एक फूल आता है कटो का पूल हम लोग बोलते हैं उसमें डाली भर आ जाता है जितीया और बहुत आप लोगों का कुश्यन आ रहा था की मैंं गनासे यो में จะ को आ देती लेकिन आपके घर में कैसे होता है ये आप अपने बड़े बुझ्रुग से पूछ कर करें कैसा लगा आप सभी को हमारा ये वीडियो जी हाँ एक ही वीडियो में मैं कोसिस किया आप लोगों को बताओं नहाखाय कैसे किया जाता है पूजा कैसे किया जाता है और पारण कैसे क और शेयर करना बिल्कुल ना भूलना मेरे वीडियो को इंडि तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद और थांक्स फोर वाचिंग कीफ सपोर्ट